Hello friends, welcome to my channel. आज मैं फिर से आप लोगों के सामने reasoning का एक नया चैप्टर जो न्यू वर्जन है फिल इन द ब्लैंक लेके आया हूं। जी हाँ दोस्तों, आइए क्वेश्चन से हम समझते हैं कि किस तरह से नया वर्जन में क्वेश्चन पूछा जा रहा है और कैसा इसका हम आसानी से जल्दी जल्दी इसे बना सके। तो आइए क्वेश्चन नंबर हम वन पे चलते हैं। तो देखिए हमारा सामने क्वेश्चन नंबर वन है। देखिए इस टाइप से ही क्वेश्चन पूछा जा रहा है, आजकल ब्रैकेट में दिया जा रहा है। तो यहाँ पे देखिए एक सीरीज है पहला, आप देख सकते हैं, दूसरा सीरीज ये है और तीसरा सीरीज ये है। इसमें से पहला और दूसरा जिस मेथड से सॉल्व किया गया है दोस्तों, द सेम मेथड से हमें सॉल्व करके जो क्वेश्चन मार्क है इसका हमें आंसर लाना होता है। ओके फ्रेंड्स, तो आइए कैसे बनाते हैं ये देखते हैं। तो पहला हमारा नंबर है दोस्तों, देखिए ये है तीन और ये है चार, ये है पाँच और ये है पचास। जब दोस्तों जब छोटा से बड़ा हो, क्योंकि हम कैसे बोल रहे हैं कि यहाँ ये लाना है, हमें सबसे पहले ये देखना है कि ये कौन सा ब्रैकेट में फिल इन द ब्लैंक है, उसी को हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे। तो देखिए जब बड़ा छोटा से बड़ा हो तो या तो स्क्वायर है या मल्टीप्लाई है, ऐड नहीं हो सकता। ऐड तभी होगा दोस्तों जब छोटा हो। तो तीन है तो तीन का हम क्या करेंगे, पहले अगर हम स्क्वायर करते हैं इसी का, तो देखिए तीन का स्क्वायर और प्लस चार का स्क्वायर और प्लस पांच का स्क्वायर अगर करते हैं हम तो कितना हो जाएगा, तीन तिया नौ, चार चौके सोलह और पच्चे पच्चीस। तो देखिए दोस्तों ये है नहीं हो सकता, क्योंकि पच्चीस सोलह नौ पच्चीस हो सकता है दोस्तों, मतलब पचास ये आ गया। सही है दोस्तों, ये तरीका मेरा सही है जो कि पचास आ गया। अब दूसरा देखते हैं, दो है तो दो का स्क्वायर, सेम मेथड होना चाहिए दोस्तों। तो दो है तो दो का स्क्वायर और प्लस आठ है तो आठ का स्क्वायर और प्लस छः है तो छः का स्क्वायर। तो दो का स्क्वायर हो गया चार, आठ का स्क्वायर हो गया चौंसठ प्लस छः का स्क्वायर छत्तीस। तो हाँ दोस्तों आ गया एक सौ चार, जो कि एक सौ चार है। तो बिल्कुल यही मेथड से हमें आगे भी बनाना है दोस्तों। तो नौ का स्क्वायर, तो नौ का स्क्वायर अगर हम करते हैं और प्लस एक का स्क्वायर और प्लस सेवन का स्क्वायर, तो एटी वन प्लस वन और प्लस फोर्टी नाइन, तो हो गया वन थ्री वन, एक सौ इकतीस दोस्तों। आप ऐड कर लीजिए तो हमारा ऑप्शन सी नंबर देख सकते हैं एक सौ इकतीस है, जो कि आंसर बिल्कुल सही होगा दोस्तों। इसी मेथड से ये क्वेश्चन बनेगा। अलग अलग मेथड से भी क्वेश्चन दिया होता है दोस्तों, हम आगे देखेंगे किस मेथड से क्वेश्चन दिया हुआ है। आइए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारे सामने एट फोर फाइव और ट्वेंटी सेवन। तो हमें सबसे पहले ये देखना है यहाँ जहाँ क्वेश्चन मार्क है यहाँ पे क्या आएगा, तो इसका मतलब यहाँ के अनुसार हम इसमें जाएंगे 90 में और उसके अनुसार 27 में, उसी मेथड से हमें बनाना है। तो हमारा क्या दिया हुआ है दोस्तों, देखिए ये बहुत ज़्यादा नहीं है 27, क्योंकि 8 4 5 है तो बहुत ज़्यादा 27 नहीं है, हम स्क्वायर पे नहीं जा सकते हैं। अगर स्क्वायर पे जाएंगे तो माइनस करना होगा, तो हम नॉर्मल पहले देखेंगे ऐड करके या फिर मल्टीप्लाई करके। अगर हम जोड़ते हैं तो आठ चार बारह और पाँच सत्रह ही होता है, लेकिन क्या है सत्ताईस। ऐसा हो सकता है कि आठ चार बारह और पाँच सत्रह और प्लस दस जोड़ दे सत्ताईस, उसी तरह बारह आठ बीस छः छब्बीस और प्लस दो छत्तीस है कितना नाइन्टी। तो ये मेथड नहीं है, तो हमारा मेथड क्या है एट इंटू फोर। अगर हम आठ से चार को गुना करते हैं तो बत्तीस, अब माइनस पाँच कर देते हैं दोस्तों तो आ जाएगा हमारा ट्वेंटी सेवन। हो गया दोस्तों। उसी the same way बारह गुना आठ तो कितना हो गया दोस्तों छियानवे और माइनस छः तो यह नब्बे। एकदम सेम मेथड दोस्तों आगे बनाना है हमारा, दोनों का दोनों ट्वेंटी सेवन और नाइन्टी दोनों आ गया, तो इसका मतलब ये मेरा तरीका सही है। तो ग्यारह गुना पाँच माइनस पाँच तो कितना हो जाएगा पचपन और माइनस पाँच इक्वल टू पचास। तो पचास है ऑप्शन में, डी नंबर में देख रहे हैं दोस्तों पचास है, जो कि बिल्कुल सही है दोस्तों। तो आइए अब हम क्वेश्चन नंबर थ्री पे आते हैं। थ्री में क्या है दोस्तों, फाइव है, एट है और टू है। तो देखिए दोस्तों पांच आठ और दो, और लाना कितना एक सौ इक्यानवे। तो यहां से साफ पता चलता है दोस्तों कि बहुत ज्यादा लाना है, तो स्क्वायर या क्यूब हो सकता है। तो अगर हम पांच का स्क्वायर करते हैं तो पच्चीस और आठ का स्क्वायर करते हैं तो चौंसठ और दो का स्क्वायर करते हैं तो चार, एक सौ इक्यानवे ही आएगा दोस्तों। तो हमें क्या करना पड़ेगा क्यूब। तो क्यूब करते हैं तो आठ का स्क्वायर पांच सौ बारह। तो हो सकता है कि दोस्तों ऐसा भी पैटर्न हो कि पांच का क्यूब करें हम एक सौ पच्चीस प्लस आठ का स्क्वायर कर दें और प्लस दो, एक बार क्यूब किए, पांच का क्यूब किए, आठ का स्क्वायर किए और दो को एक बार किए, मतलब एक एक कम कर दिए, तीन इसको तीन क्यूब किए, इसको स्क्वायर किए, इसको वन ही रहने दिए। ठीक है दोस्तों। तो अब हम आते हैं तो पांच का क्यूब एक सौ पच्चीस प्लस आठ का स्क्वायर चौंसठ और प्लस दो का दो, तो कितना होगा चार दो छः पाँच ग्यारह के एक हम चार एक चार एक छः एक सात दो नौ, एक सौ इक्यानवे दोस्तों आ गया। ये बिल्कुल सही पैटर्न आ रहा है दोस्तों। उसी तरह हम आठ आठ और आठ है तो एक बार करेंगे आठ का क्यूब, एक बार करेंगे आठ का स्क्वायर और एक बार आठ का पावर वन मतलब आठ, तो कितना हो जाएगा पाँच सौ आठ का क्यूब प्लस आठ का स्क्वायर मतलब चौंसठ और प्लस आठ, तो कितना हो जाएगा? आठ चार बारह और दो चौदह के चार हाथ में चार एक, एक छः एक सात एक आठ और पाँच, पाँच सौ चौरासी, जो कि बिल्कुल सही है दोस्तों। The same way करेंगे एक बार हम पाँच का क्यूब प्लस छः का स्क्वायर और प्लस सात का पावर एक, इसमें आएंगे पाँच का क्यूब, छः का स्क्वायर, सात का पावर एक। तो पाँच का क्यूब का मतलब है एक सौ पच्चीस प्लस छः का स्क्वायर का मीन्स है छत्तीस और प्लस सेवन, तो सात छः तेरह और पाँच अट्ठारह का आंसर एक, तीन एक चार और दो छः एक, वन सिक्सटी एट हमारा ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल सही है दोस्तों। उसी तरह दोस्तों हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ रहे हैं। अगर कुछ समझ में नहीं आ रहा हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर पूछें। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्रह, चार, पाँच और अठारह। तो सबसे पहले हम क्या देखना है दोस्तों, ये, ये जो क्वेश्चन मार्क है वो कहाँ है, तो ऊपर में है। तो यहीं पे यही वाला सिंबल ये जो है इसके बराबर लाना है और इसे भी यहीं पे लाना है, मतलब जो दिया हुआ है दोस्तों इसी के अनुसार हमें चलना है। तो सबसे पहले क्या है, अठारह सत्रह मार्क के जगह पे हम छोड़ देंगे, वहां पे हमें लाना है। तो अठारह और सत्रह, तो देखिए दोस्तों गुना मल्टीप्लाई या तो डिवाइड हो सकता है या तो माइनस हो सकता है या तो प्लस होगा। जब अठारह ज्यादा है तो डेफिनेटली है कि माइनस का काम है, तो ऐसा हो सकता है हम इससे चलते हैं, अगर अठारह लेते हैं तो अठारह और प्लस पाँच जोड़ते हैं तो अठारह पाँच तेईस, तेईस में से चार गया तो कितना होगा दोस्तों उन्नीस, जो कि नहीं है। तो हमें लाना कितना है दोस्तों सत्रह, तो कैसे होगा, तो दूसरा वे देखते हैं, अठारह और प्लस चार बाईस, बाईस में से पांच गया दोस्तों तो सत्रह। ओके फ्रेंड्स, तो हमारा क्या है, इन दोनों को ऐड करना है, अठारह और चार को प्लस करना है और इसको माइनस करना है। ठीक है दोस्तों, तो the same way बारह चौदह और आठ, इन दोनों को ऐड करना है दोस्तों, चौदह और आठ को, और माइनस करना है छह को, माइनस छह, तो चौदह और आठ कितना हो गया दोस्तों बाईस, बाईस में से छह गया सोलह, लेकिन ये दिया हुआ नहीं है, हमें लाना कितना बारह, तो हमें इससे भी चल सकते हैं। तो चौदह प्लस छः, अगर हम इन दोनों को चलते हैं ऐड करके और इसको इस बार माइनस करते हैं तो चौदह छः बीस, बीस में आठ घटाएंगे तो बारह। इसका मतलब दोस्तों चाहे आप ये सही है, आप एक बार इन दोनों को जोड़िए या इसको माइनस कीजिए या फिर इन दोनों को जोड़िए इसको माइनस कीजिए। ठीक है दोस्तों, उसी तरह हमारा आंसर यहाँ आना चाहिए। तो एक सौ पच्चीस, वन ट्वेंटी फाइव और कितना हमें लाना है दोस्तों, या तो हम एक बार हंड्रेड जोड़े सेवन माइनस करेंगे या फिर सेवन जोड़ेंगे हंड्रेड माइनस करेंगे, हम ऑप्शन से जाएंगे। अगर हंड्रेड जोड़ देते हैं तो one twenty five plus hundred, two twenty five में सेवन चला जाएगा दोस्तों, तो बिल्कुल भी हमारा ऑप्शन के अनुसार नहीं है, थर्टी फाइव थर्टी नहीं आएगा। तो एक सौ पच्चीस में से अगर हम सात जोड़ते हैं और माइनस एक सौ करते हैं तो हमारा एक सौ बत्तीस और माइनस एक सौ, तो हमारा ऑप्शन आएगा बत्तीस, जो कि ऑप्शन में क्लियरली दिया हुआ है ऑप्शन नंबर बी, जो कि हमारा बिल्कुल भी सही होगा। ओके फ्रेंड्स, तो इसमें हम एक चीज क्या देखें कि अठारह को चाहे पांच से जोड़िए और चार घटाइए या फिर चार से जोड़िए और पांच घटाइए। उसी तरह हम तीनों पैटर्न में गए तो हमारा ऑप्शन बी बिल्कुल सही था। एक चीज याद रखिएगा दोस्तों, जो ऑप्शन रहता है वो एक ही तरह से बनने में ऑप्शन देगा, दो तरह से दो ऑप्शन नहीं देगा। तो आइए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों सत्रह चार पांच और यहां पे हमें चाहिए व्हाट, ये व्हाट है तो हमें सबसे पहला पे ही आ गया है क्वेश्चन। तो हम क्या करेंगे, जो दूसरा और जो तीसरा जिस मेथड से दिया गया है हम उस हिस्से से बनाएंगे। तो देखिए कैसे बनाएंगे दोस्तों इसे हम, इधर हम आते हैं सबसे पहले तीसरा नंबर पे, तो तेरह है, नौ है, सात है और दो सौ दो है, तो बहुत ज्यादा है दोस्तों। तो या तो गुना से आएगा या तो स्क्वायर से आएगा या तो क्यूब से भी हम करते हैं तेरह का तो बहुत ज्यादा हो जाएगा दोस्तों। तो स्क्वायर पे देखते हैं हम पहले, तो तेरह नमा नहीं आ सकता दोस्तों, तेरह यहाँ एक सौ तीस होता है, तेरह नमा एक सौ सत्रह और सात जोड़ते हैं तो नहीं आएगा, तो हम स्क्वायर पे ही आना पड़ेगा हमें। तो तेरह का स्क्वायर, ठीक है दोस्तों, प्लस अगर करते हैं हम नाइन का स्क्वायर और माइनस कर देते हैं अगर हम सेवन का स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा दोस्तों वन सिक्सटी नाइन, थर्टीन का स्क्वायर प्लस एटी वन, नाइन का स्क्वायर माइनस फोर्टी नाइन। अगर हम जोड़ते हैं इसे तो नौ एक दस के जीरो से एक, आठ एक नौ छः पंद्रह के पाँच एक और एक दो सौ उनचास गया तो दो सौ एक। ये बिल्कुल सही मेथड है दोस्तों दो सौ एक। तो उसी तरह हम ये भी बनना चाहिए हमारा, तभी हमारा मेथड सही होगा। तो आइए हम देखते हैं, नाइन है तो नाइन का स्क्वायर और इसके बाद प्लस किए थे हम सेवन का स्क्वायर करेंगे, फिर माइनस किए थे थ्री का स्क्वायर, तो नाइन का स्क्वायर एटी वन प्लस सेवन का उनचास फोर्टी नाइन और माइनस नाइन, तो इसका मतलब हो गया उनचास में से नौ घटा दिए चालीस, और चालीस इसमें जोड़ देंगे दोस्तों तो वन और आठ चार बारह, एक सौ इक्कीस, जो कि बिल्कुल ऑप्शन सही आ रहा है दोस्तों। द सेम वे हम इसमें करेंगे। अब आते हैं हमारा ये, इसको लाना है तो क्या करेंगे, सत्रह का स्क्वायर, सेम वे में जाएंगे दोस्तों, तो सत्रह का स्क्वायर। उसके बाद क्या जोड़ देंगे दोस्तों, यहाँ चार है तो चार का स्क्वायर करेंगे, फिर माइनस किए करेंगे क्योंकि यहाँ माइनस किए थे, यहाँ माइनस किए थे तो यहाँ भी माइनस करेंगे पांच का स्क्वायर, तो सत्रह का स्क्वायर टू एटी नाइन माइनस नहीं प्लस सिक्सटीन और माइनस ट्वेंटी फाइव, यही है दोस्तों। तो अब हम जोड़ते हैं इसको, नौ छः पंद्रह के पाँच हाथ में एक, एक दो और आठ दस के जीरो हाथ में एक दो एक तीन, तीन सौ पाँच में से पच्चीस चला गया दोस्तों, तो zero two eighty. Okay friends, तो हमारा ऑप्शन क्या है, डी टू एटी, साफ क्लियरली दे रहा है दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही काफी है दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। Okay friends, thank you.